गंटो गंटो की पढ़ाई करना सिर्फ एक ही उम्मीद में कि किसी दिन मैं आईए जरूर बनूँगा किसी दिन वो समय भी आएगा कि जिस दिन मैं वो बनूँगा जो मेरे माबाप का सपना है बहुत दूर उनको छोड़कर मैं एक कमरे में बन। किताबों के बीच में कभी खुद को समझाते हुए खुद ही कोने में रोते हुए ना समझ आने पर भी समझने की कोशिश करता हुआ एक दिन मैं जरूर बनूँगा जो मेरे माबाप का सपना है दोस्त मैं तुम्हारी हर एक सिचुएशन को बहुत अच्छे से महसूस कर सकता हूँ समझ सकता हूँ इस समय ये वो वक्त है जिस समय तुम्हें लगेगा एक कोई है ही नहीं हमारे साथ में देखो यार जिन्दगी में कुछ ऐसी चीजे तो होती है जो हमारे हाथ में नहीं है जिनको हम नहीं बदल सकते अब तुम सोचो कि सब कुछ पहले से ऐसा अच्छा हो जाए फिर मैं शुरुआत करू पहले मेरी सारी प्रॉबलम खत्म हो जाए तब मैं करू तो ऐसा तो होने वाला नहीं है मेरे भाई कभी नहीं हो मेरा एक सवाल है आज तुम से जिसका आंसर कॉमेंट में लिखके जाना क्या तुम इस समय खुद पर विश्वास करोगे या फिर जो दूसरे तुम्हारे बारे में सोचते हैं उस पर विश्वास करोगे क्या तुम उन लोगों पर विश्वास करोगे जो कह रहे हैं कि तुम एक failure थे हो और रहोगे ना ही तुम्हारे साथ कोई था और ना ही तुम्हारी कोई परवा करता है मेरे दोस्त ये लोग उस तरह के होते हैं जो तुम से पूछेंगे कि तुम कैसे हो और तुम अगर कह दोगे कि मैं ठीक हूँ तो विश्वास भी कर लेंगे किसी को नहीं पता चलेगा कि तुम अंदर से कितने तूटे हुए हो अरे जिन्दगी में कई बार ऐसी सिच्वेशन आ जाती है तुम्हें लगता है कि अब तो सब कुछ खत्म हो गया मैं उटकर दुबारा तो खड़ा ही नहीं हो सकता यार जब तुम शुरुआत करते हो यूपी सिकी तो शुरुआत में तुम्हारे मन में डाउट आना कोई बड़ी बात नहीं जो भविश्य आने वाला है उससे कभी कभी तुमें डर भी लगेगा कोई बात नहीं थोड़ा बहुत ये भी रहेगा कि अगर मैं नहीं कर पाया नही नहीं कर पाई तो लोग क्या कहेंगे थोड़ा बहुत ये सब के अंदर होता है और कई बार ये सारी बाते सोच सोचकर माता भी भटने लगेगा मेरा तुम से फिर से एक सवाल है क्या तुम सोचते हो कि कुछ उमीद है थोड़ी बहुत मैं तुम से पूछता हूँ कि अगर तुम सोबार फेल हो जाते हो या सोबार फेल होने के बाद भी रिजल्ट नहीं आते क्या फिर तुम दोबारा नहीं उठोगे पिल्कुल उठोगे पहले भी उठे हो और आगे भी उठोगे क्योंकि तुम्हारे मन में पता होना चाहिए कि हार को हार मान लोगे तब ही हार है जब तक अंत नहीं तब तक मैं छोड़ूंगा नहीं, जब तक मैं छोड़ूंगा नहीं, तब तक कोई अंत नहीं, मुझे नहीं पता कि तुम कितने अटेम्ट दे चुके हो, मुझे नहीं पता कि ये तुम्हारा पहला अटेम्ट है, लेकिन अब अगर तुम यहां तक पहु पुका हुआ था फिर से धक्का मार के खड़ा हो जाना उठना हो सकता है अब तक कोई बीमार पड़ा हुआ था इस कारण कुछ नहीं कर पा रहा था तो दोबारे से अपनी दवाईयों के साथ में अपनी तैयारी शुरू कर सकता है आरे अच्छा महसूस नहीं कर पाना भी है तो हमेशा जल्दवाजी करते है अरे अभी तो जिन्दगी देखना बाकी है अभी तो आई एस बनना बाकी है अभी तो आई पी एस बनना बाकी है अभी तो अपने माबाप का सपना पूरा करना बाकी है उठो तुम्हारे भूत काल से शत प्रतीशत बहतर है तुम अपन आने वाले कल में अपने बीते हुए कल से बहतर हो क्योंकि अभी नापी है मुठी भर जमीन तूने क्योंकि अभी नापी है मुठी भर जमीन तूने अभी तो तेरी असली उडान देखना बाकी है असली उडान देखना बाकी है मेरे जितने भी सवाल है आज comment में उनका जवाब देके जाना कितने भी depressed क्यों ना हो कितने भी परेशान क्यों ना हो कितने भी दिक्कत में क्यों ना हो मुझे Instagram पर जुड़ जाओ daily motivation के साथ-साथ आपके हर सवाल का जवाब मैं देता हूँ link description में मिल जाएगा और साथ ही साथ आप में से कुछ students को मैं live classes देने वाला हूँ communication skills के बारे में अगर आपको जिजक होती है UPSC की तैयारी कर रहे हो prelims की, mains की, interview की या public speaking सीखना चाहते हो लोगों से बातचीत कैसे करना है ये सारी basic चीजे मैं खुद सिखाऊंगा कुछ students को one-to-one सारी details भी Instagram पर आप मुझसे पूछ सकते हो उसकी live classes बहुत जल्द में शुरू करने जा रहा हूँ link नीचे description में है मुझसे अभी जुड जाओ और अगर वीडियो सच में पसंद आई हो तो एक like सरूर करना और जितना दम है दबा के share करो क्योंकि याद रखना कोई है या नहीं मैं हमेशे आपके साथ हूँ Be Happy and Stay Motivated with CD Venia